जी हाँ दोस्तों, asia cup 2023 की शुरुआत हो चुकी, जहां asia cup का पहला मुकाबला पाकिस्तान और नेपाल के बीच खेला जा रहा है। तो वहीं टीम इंडिया अपने सफर की शुरुआत पाकिस्तान के खिलाफ मुकाबले से करने वाली है। तो आखिरकार भारत और पाकिस्तान के बीच ये मुकाबला कब और कहां खेला जाएगा, किस स्टेडियम पर होगी इसकी शुरुआत, क्या होगी दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन, भारत पाकिस्तान मुकाबले से जुड़ी सभी जानकारी आपको इस वीडियो में लाइव दिखाने वाले हैं, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि भारत और पाकिस्तान में से एशिया कप का पहला मुकाबला कौन सी टीम जीतेगी? अपनी कीमती राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भारत और पाकिस्तान की टीमें चिर प्रतिद्वंदी टीमों में से एक हैं और जब भी ये दोनों टीमें आमने सामने होती है तो सभी फैंस को एक हाई वोल्टेज मुकाबला देखने को मिलता है। और अब ऐसे में वो पल आ ही चुका जब हम सभी को भारत और पाकिस्तान की टीमें एशिया कप के मुकाबले में भिड़ती हुई नजर आने वाली है। तो वहीं दोस्तों, आपको बता दें कि एशिया कप में कुल छह टीमें भाग ले रही हैं, जिन्हें दो ग्रुप्स में बांटा गया है। ग्रुप ए में भारत, पाकिस्तान और नेपाल की टीम है, तो वहीं ग्रुप बी में श्रीलंका, अफगानिस्तान और बांग्लादेश की टीम है। भारतीय टीम को ग्रुप ए में रखा गया और टीम इंडिया का पहला मुकाबला पाकिस्तान की टीम के साथ है। तो वहीं दूसरा मुकाबला भारत को नेपाल की टीम से खेलना है। लेकिन यहाँ पर पाकिस्तान की टीम को हराना टीम इंडिया के लिए बेहद जरूरी है और अगर पाकिस्तान को भारत ने हरा दिया तो यहाँ पर भारतीय टीम के दरवाजे आगे पहुंचने के और भी जल्दी खुल जाएंगे। वहीं दोस्तों, अगर बात करें इस रोमांचक मुकाबले के बारे में तो दोस्तों, अगर आप भी भारत और पाकिस्तान के बीच ये रोमांचक मुकाबला लाइव अपने टेलीविजन पर देखना चाहते हैं तो स्टार स्पोर्ट नेटवर्क के चैनल पर यह मुकाबला आप सभी को दिखाया जा रहा है। और अगर आपको मुकाबले की ऑनलाइन स्ट्रीमिंग देखनी है तो डिज्नी प्लस हॉट स्टार पर आ रही है, जहां इस बार हॉट स्टार ऐप एशिया कप के मुकाबले को बिल्कुल फ्री में दिखाने वाला और आप सभी इस रोमांचक मुकाबले का आनंद अपनी पसंद की अलग अलग भाषाओं में उठा सकते हैं। वहीं दोस्तों, अब अगर मैच वाले दिन मौसम विभाग द्वारा दी गई जानकारी के बारे में बात करें तो दोस्तों बता दें कि भारत और पाकिस्तान के बीच ये रोमांचक मुकाबला श्रीलंका के पल्लेकेले इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम पर खेला जाएगा और मुकाबले वाले दिन मौसम विभाग द्वारा ने यहाँ पर सत्तर फीसदी तक बारिश होने की संभावना जताई है। हालांकि जैसे जैसे मैच आगे बढ़ेगा बारिश होने की संभावना कम होती चली जाएगी, लेकिन अगर यहाँ पर बारिश होती है तो भारत पाकिस्तान के मैच का इंतजार कर रहे लाखों फैंस का रोमांच भी ठंडा पड़ सकता है। हालांकि सभी क्रिकेट फैंस यही चाहेंगे कि बारिश न हो और उन्हें भारत पाकिस्तान के बीच एक रोमांचक और हाई वोल्टेज मुकाबला देखने को मिले। वहीं दोस्तों, आपको बता दें कि भारत और पाकिस्तान के बीच इस मुकाबले में अगर टीम इंडिया को जीतना है तो टीम इंडिया बिल्कुल भी नहीं चाहेगी कि यहाँ पर बारिश हो। वहीं दोस्तों, आपको बता दें कि यहाँ की पिच बल्लेबाजी के अनुकूल मानी जाती है। ऐसे में अगर टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा टॉस जीतते हैं तो पहले बल्लेबाजी करने का फैसला ले सकते हैं, जो कि सही फैसला माना जाएगा। वहीं अगर बात करें भारत और पाकिस्तान के बीच अब तक हेड टू हेड आंकड़ों के बारे में तो दोस्तों बता दें कि भारत और पाकिस्तान की टीमें अब तक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में एक सौ बत्तीस वनडे मुकाबले खेल चुकी हैं और एक सौ में से पचपन मुकाबलों में भारत ने जीत हासिल की है तो वहीं तिहत्तर मुकाबलों में पाकिस्तान की टीम ने जीत हासिल की है। और अगर दोनों टीमों के बीच एशिया कप के आंकड़ों पर नजर डालें तो भारत और पाकिस्तान के बीच में एशिया कप में अब तक कुल तेरह मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से सात मुकाबलों में भारत ने जीत दर्ज की है तो वहीं पांच मुकाबले पाकिस्तान की टीम ने जीते हैं। ऐसे में दोस्तों इन आंकड़ों से साफ तौर पर अनुमान लगाया जा सकता है कि वनडे क्रिकेट में भारत की टीम पाकिस्तान की टीम से कई गुना पीछे है, लेकिन अगर एशिया कप की बात की जाए तो टीम इंडिया पाकिस्तान पर हावी रही है। ऐसे में दोस्तों ये देखना दिलचस्प होगा कि इस मैच में पाकिस्तान की टीम जीत हासिल करती या फिर भारतीय कप्तान रोहित शर्मा टीम इंडिया को जीत दिलाते हैं। वहीं दोस्तों अगर बात करें टीम के बारे में तो दोस्तों आप सभी को जो भारतीय टीम नजर आने वाली है उसमें कप्तानी की जिम्मेदारी रोहित शर्मा को दी गई है। इसके अलावा श्रेयस अय्यर, सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा, विराट कोहली, अक्षर पटेल, हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, ईशान किशन, संजू सैमसन, जसप्रीत बुमराह, कुलदीप यादव, मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज, प्रसिद्ध कृष्णा और शार्दुल ठाकुर खेलते हुए नजर आने वाले हैं। तो वहीं पाकिस्तान की तरफ से अब्दुल्ला शफीक, बाबर आजम, फखर जमा, इमामुल हक, तैयब ताहिर, सलमान अली आगा, फहीम अशरफ, इफ्तिखार अहमद, मोहम्मद नवाज, शादाब खान, मोहम्मद रिजवान, हारिस रऊफ, मोहम्मद वसीम जूनियर, नसीम शाह, शाहीन शाह अफरीदी और उसामा मीर खेलते हुए नजर आएंगे। तो दोस्तों यही होगी एशिया कप में भारत और पाकिस्तान की टीम। ऐसे में अब आप सभी को क्या लगता है कि पहला मुकाबला भारत पाकिस्तान में से कौन सी टीम जीतेगी? अपनी कीमती राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और क्रिकेट से जुड़ी इस तरह की जानकारी पाने के लिए अभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।